हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका नॉलेज कोच यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ form 26as kya hota hai, form 26as के इम्पोर्टेंस क्या है और form 26as को हम कैसे डाउनलोड कर सकते हैं, कैसे इसको हम डाउनलोड करके अपने कंप्यूटर में सेव करके रख सकते हैं। दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ form 26as एक तरह से कंसोलिडेटेड स्टेटमेंट होती है, एक पूरी स्टेटमेंट होती है पूरे साल की। जो भी आपका TDS कटा है, TCS कटा है या आपने कोई भी टैक्स एडवांस टैक्स जमा कराया है अपने पैन नंबर पे, तो उसकी पूरी डिटेल आपके form 26as में आ जाती है। form 26as की जो इम्पोर्टेंस, जो महत्व इसलिए है क्योंकि जब भी आप अपनी income tax return file करते हो, अगर आपको क्रेडिट TDS या TCS का आपके form 26as से मैच नहीं करता तो आपको income tax department की तरफ से नोटिस आएगा और उस नोटिस में आपके जो भी डिफरेंस होगा उसके ऊपर income tax कैलकुलेट होगा और उसके ऊपर इंटरेस्ट पेनल्टी के साथ आपको उसे जमा कराना पड़ेगा। इसलिए दोस्तों ये बहुत ज़रूरी है, जब भी आप अपनी income tax return file करें उसका जो भी TDS का क्रेडिट है उसको आप 26S के साथ ज़रूर मैच करें। अगर आपका कहीं पे आपको लगता है कि मेरा TDS TCS ज़्यादा कटा है, उतना form 26as में रिफ्लेक्ट नहीं हो रहा है, तो आपको अपने <clears throat> जो भी जहाँ से भी आपका TDS या TCS कटा है उससे आप उसकी TDS की रिटर्न को फाइल करें। हो सकता है कि उसने अपनी TDS और TCS की रिटर्न को सही से फाइल नहीं किया है। चलो दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ कि form 26as को हम कैसे डाउनलोड कर सकते हैं और कहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों जो हमारा form 26as है उसको हम income tax की Website जो है जहाँ से हम रिटर्न फाइल करते हैं वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। सबसे पहले हमें अपने ब्राउज़र है जो भी आपका, जिससे भी आप इंटरनेट यूज़ करते हो, उस ब्राउज़र को ओपन को <clears throat> करना है और वहाँ पे income tax India e filing website को खोलना है। तो दोस्तों आपको income tax India e filing .gov.in website पे और यहाँ पे आपको लॉगिन करना है। दोस्तों अगर अभी तक आप रजिस्टर नहीं हो तो कैसे रजिस्टर करना है उसके लिए मैंने अलग से वीडियो बना रखी है, आप उस वीडियो को मेरे को देख सकते हैं। वहाँ से आप उसको देख के आप अपने आप को यहाँ पे income tax की वेबसाइट पर रजिस्टर कर सकते हैं। फिलहाल मैं आपको बता रहा हूँ form 26as kaise download करना है, फिर इसको देख के आप form 26as download कर सकते हैं। सबसे पहले आपको यहाँ पे अपना पैन नंबर लिखना है। ये मैंने ऑलरेडी अपना पैन नंबर लिख दिया है। यहाँ पे पासवर्ड, मैंने जो भी आपका पासवर्ड है यहाँ पे पासवर्ड डालना है और उसके बाद जो भी आपका कैप्चा है उसको फिल करना है, उसके बाद लॉगिन कर देना है।
तो दोस्तों विंडो आएगी, यहाँ पे सबसे पहले आपका एड्रेस दिखा देते हैं। अगर आपको एड्रेस सही है तो आप इसको स्किप कर सकते हैं, अगर आपको अपडेट करना है तो आप अपडेट कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों आपके पास ये income tax की Website खुलेगी। तो यहाँ से आपको my account में जाना है और व्यू form 26 पे क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करते हैं तो ये विंडो खुलती है, तो आपको कंफर्म करना है। तो आपको ये यहाँ से tdscpc.gov.in other जो दूसरी साइट है उस पर लेके चला जाता है ट्रेस पे, और आपको यहाँ पे I agree करके इसको प्रोसीड कर देना है। और जबकि पास ये विंडो खुल जाएगी दोस्तों तो यहाँ पे नीचे लिखा आएगा click view tax credit form 26S, तो आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। दोस्तों फिर आपको यहाँ पे अपने जिस भी असेसमेंट का आपको फॉर्म डाउनलोड करना है उस पर आपको यहाँ पे क्लिक करना है। जैसे मेरे को 19-20 का करना है, व्यू एस, आप इसको दो फॉर्मेट में देख सकते हो, टेक्स्ट और HTML। तो आप इसे HTML में करें ज़्यादा अच्छा रहेगा, और व्यू डाउनलोड पे क्लिक कर दें। दोस्तों HTML में इसलिए अच्छा रहेगा क्योंकि आप इसको बाद में PDF में एक्सपोर्ट कर सकते हो। दोस्तों देखो ये दिख रहा है मेरा टैक्स क्रेडिट जहाँ से मेरा कटा है वो पूरा आ गया, मेरा form 26S हो गया। अब दोस्तों हो सके तो मैं इसको PDF में डाउनलोड करके अपने कंप्यूटर में कहीं पे भी सेव करके रख सकता हूँ। तो आपको एक्सपोर्ट एज PDF में इस पर क्लिक कर देना है। तो आपके पास ये form 26S अब PDF में डाउनलोड हो गया है। तो दोस्तों ऐसे आप form 26S को डाउनलोड करके रख सकते हैं। ओके दोस्तों, thank you. अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। ओके दोस्तों, thank you. अगर आपकी इससे रिलेटेड कोई क्वेरीज है तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में लिखें, मैं वहाँ पे आपको रिप्लाई दे दूँगा। Okay, thank you.